नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर Uma Shree और मैं आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं बता रही हूँ वर्ष 2020 में होने वाले एक विशेष सूर्य ग्रहण के बारे में। आइए पंचांग के अनुसार आपको मैं ये जानकारी देती हूँ कि वर्ष 2020 का ये बड़ा सूर्य ग्रहण, जिसको कि चूड़ामणि सूर्य ग्रहण या कंकण सूर्य ग्रहण भी कह रहे हैं, और ये होगा कब, आइए जानते हैं। ये मित्रों होगा आषाढ़ मास की कृष्ण पक्ष की अमावस्या रविवार के दिन होगा और उस दिन डेट है 21 जून 2020। और यह जो सूर्य ग्रहण है यह दिन के नौ बज के पचपन मिनट से दोपहर दो बज के पैंतीस बजे के मध्य अलग अलग समय पर समस्त भारत में दिखाई देगा। ये मैं पंचांग के अनुसार बता रही हूँ, जो पंचांग मैं यूज़ करती हूँ और बहुत ही प्रतिष्ठित पंचांग है ये। इसी पंचांग में आगे भी दे रखा है कि यह ग्रहण भारतीय स्टैंडर्ड टाइम के अनुसार भूमंडल पर नौ बज के सोलह मिनट से शुरू होकर दोपहर तीन बज के चार बजे तक घटित होगा। क्योंकि समय का डिफरेंस है, लेकिन जो इन्होंने टाइम दे रखा है वो दिन के नौ बज के पचपन मिनट से लेके दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट के मध्य होने वाला है, ये इन्होंने बताया है। और कंकण आकृति रहेगी और इसमें राजस्थान, हरियाणा, उत्तराखंड के उत्तरी भाग तथा पंजाब के दक्षिणी भाग के कुछ हिस्सों में दिखाई पड़ेगी। भारत के शेष प्रांतों में यह ग्रहण खंडग्रास के रूप में दिखाई देगा। तो इस तरह से ये बताया गया है इसमें। और ये बहुत ही वैज्ञानिकों के लिए भी एक अद्भुत नज़ारा होगा। और पृथ्वी पर इन्होंने ये भी लिखा है कि सभी इसको देखें, लेकिन इसको एक उपकरण के माध्यम से देखें। आपको पता ही है कि सूर्य ग्रहण जो होता है डायरेक्ट खुली आंखों से नहीं देखना चाहिए, इससे अंधेपन का खतरा होता है और ये अंधापन फिर ठीक भी नहीं होता है, ऐसा बहुत से लोग कहते हैं। तो ज़रा सावधानी रखें और उपकरण की सहायता से ही देखें, जिस तरह से जो साइंटिस्ट बोलते हैं आपको देखने के लिए, जिससे आपको किसी प्रकार का कोई नुकसान ना हो, उस तरह से आप इसको देखें, क्योंकि ये बहुत ही एक बड़ी खगोलीय घटना है। और ग्रहण हमेशा वैसे स्वाभाविक घटना होती है, लेकिन बड़ी इसलिए है कि इसमें एक अद्भुत नज़ारा आकाश में उपस्थित होता है, जिसको देखने के लिए वैज्ञानिक लोग आतुरता दिखाते हैं और जन सामान्य में भी बहुत रुचि रहती है कि इस ग्रहण के जो है आप इसको देख पाएँ। तो इस तरह से ये जो सूर्य ग्रहण है ये दिखाई देगा, लेकिन ग्रहण के समय आपको कुछ बातों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। एक तो ये कि सूर्य ग्रहण को सीधे खुली आंखों से नहीं देखना चाहिए। इसके अलावा इसमें जो सबसे खास चीज़ बताई गई है, इसमें ये बताया गया है कि इसको आप टेलीस्कोप या काली फिल्म से ग्रहण को देखना चाहिए। तो ये इन्होंने सजेस्ट किया है और मैं भी यही सजेस्ट करती हूँ आपको, क्योंकि मैं अनुसरण करती हूँ पंचांग का। और इसके अलावा जो इसमें खास बात बताइए कि ग्रहण काल में सोना, और मूत्र इत्यादि का त्याग करना, तेल वगैरह लगाना शरीर पर वर्जित बताया गया है। पका हुआ अन्न, सब्जियां ऐसी जो कटी हुई हों और फल वगैरह ग्रहण काल में दूषित हो जाते हैं, अतः इन्हें नहीं खाना चाहिए। लेकिन तेल घी से पका अन्य घी, तेल, दूध, दही, लस्सी, मक्खन, पनीर, अचार, चटनी, मुरब्बा, इसमें कुशा और तिल डाल देने से, तुलसी के पत्र भी हम लोग डालते हैं तो वो सब डाल देने से ये दूषित नहीं होता है। सूखे खाद्य पदार्थों में भी तिल कुशा डालने की ज़रूरत नहीं होती है, अर्थात गेहूं, चना, दाल, आटा, चीनी आदि ये खराब नहीं होते हैं पंचांग की मान्यता के अनुसार। और यह सूर्य ग्रहण रविवार के दिन हो रहा है, इसलिए इसे चूड़ामणि सूर्य ग्रहण के नाम से भी जाना जाएगा। शास्त्रों में चूड़ामणि जो ग्रहण होता है उसमें स्नान, दान, जप, पाठ आदि का विशेष महत्व होता है। इस दिन पवित्र स्थलों जैसे पुष्कर, गलता, गलताजी, हरिद्वार, प्रयागराज आदि पर स्नान आदि का भी विशेष पुण्य फल प्राप्त होता है। इस दिन कुरुक्षेत्र में बड़े मेले का आयोजन होता है। तो इस तरह से इन्होंने बताया है और पंचांग के अनुसार ही जो सूतक है उसके बारे में भी बताया है। तो जो सूतक है यह 20 जून को 20 जून 2020 को शनिवार के दिन प्रारंभ हो जाएगा और यह नौ बज के पचपन मिनट से रात्रि को प्रारंभ हो जाएगा। तो इस तरह से सूतक काल चालू हो जाएगा। सूतक काल में बालक, वृद्ध और रोगियों को छोड़कर धार्मिक जनों को भोजन नहीं करने के निर्देश शास्त्रों में बताए गए हैं। यह ग्रहण जो हो रहा है इसका सभी राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका एक वीडियो मैं और बना रही हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और उसको देखिएगा ज़रूर।